हेलो बच्चों, welcome to Phoenix Edu. तो हम पढ़ रहे थे बेटा एम फेस। एम फेस के अंदर हम पढ़ चुके हैं बेटा, क्या क्या पढ़ चुके हैं हम? प्रोफेज पढ़ चुके हैं, मेटाफेज पढ़ चुके हैं। आज हम जो नेक्स्ट फेज पढ़ने वाले हैं वो कौन सी है? ANAPHASE. ठीक है बेटा, अब देखो ANAPHASE में आपको क्या नज़र आ रहा है? ए। क्या वर्ड नज़र आ रहा है? ए। ए का मतलब यहाँ पर अ, और अ से क्या? अलग। इसको ए की जगह मैं अगर अ बोलूँगी तो मैं क्या कह सकती हूँ? अलग। क्या कह दिया मैंने? अलग। अब यहाँ पर हमें कोई चीज़ अलग करनी है। अब अलग किसे करोगे? जो जुड़ा हुआ होगा उसी को तो अलग कर पाओगे ना। कोई चीज़ पहले से ही अलग है तो उसे नहीं अलग कर पाओगे। तो जुड़ा हुआ क्या है? तो याद करो कल हमने मेटाफेज पढ़ा था, तो मेटाफेज के अंदर आपने इस तरीके से क्रोमोसोम बनाए थे, इस तरीके से आपने क्रोमोसोम बनाया था। फिर हमने बोला था ये जो दोनों क्रोमोसोम है ये कौन, ये क्या है, ये दोनों क्या है? सिस्टर क्रोमेटिड। ये दोनों क्या हैं? सिस्टर क्रोमेटिड। और ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और इनको जोड़ने वाला कौन है बेटा? सेंट्रोमियर। कौन है? सेंट्रोमियर है। कल हमने पढ़ा था कि जुड़ावा क्या है, तो सिस्टर क्रोमेटिड जुड़े हुए हैं, किससे जुड़े हुए हैं? तो सेंट्रोमियर पे जुड़े हुए हैं। तो अगर हमें अलग करना है तो जो जुड़ी हुई चीज़ है उसी को तो अलग करना होगा। तो फॉर एग्जाम्पल सिस्टर क्रोमेटिड मान लो दो सहेलियां हैं, मतलब वो ऐसी सहेलियां जिनमें बहनों जैसा प्यार है, उनको जोड़े रखने वाली चीज़ क्या है? दोस्ती। अगर आपको उन दोनों सहेलियों को अलग करना है तो बेटा उनकी दोस्ती को क्या करना पड़ेगा? तोड़ना पड़ेगा, ब्रेक करना पड़ेगा। सेम चीज़ यहाँ पर है कि ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड सेंट्रोमियर से जुड़े हुए हैं, और अगर मुझे इन दोनों क्रोमेटिड को अलग करना है तो मुझे क्या तोड़ना पड़ेगा, किसको स्प्लिट करना पड़ेगा? तो सेंट्रोमियर को। तो जब मैं इस सेंट्रोमियर को यहाँ से स्प्लिट करूँगी तो दोनों सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से क्या हो जाएंगे बेटा? अलग। और यही चीज़ कहाँ पर होती है? हमारी ANAPHASE में। इसलिए हमने बोला है ANAPHASE के अंदर जो चीज़ मेटाफेज में जुड़ी हुई थी, जो सिस्टर क्रोमेटिड मेटाफेज में जुड़े हुए थे, वो ANAPHASE में आकर क्या हो रहे हैं बेटा? अलग हो रहे हैं। तो पहला पॉइंट आ गया ANAPHASE का, पहला पॉइंट क्या आ गया? सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट। सेपरेट हो रहे हैं बेटा, किसकी वजह से हो रहे हैं? Because of splitting of centromere. तो हमने क्या बोला? सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट हुए हैं बेटा, किसकी वजह से सेपरेट हुए हैं? क्योंकि सेंट्रोमियर क्या हो गया? स्प्लिट हो गया, सेंट्रोमियर टूट गया, सेंट्रोमियर का ब्रेकडाउन हो गया, उसकी वजह से सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से क्या हो गए बच्चों? अलग हो गए। पहला पॉइंट आपने लिखा, समझ में आया आपको? ठीक है, चलिए आगे देखते हैं दूसरी चीज क्या हो रही है।
तो कल हमने जब मेटाफेज बनाई थी बच्चों, तो ये क्या थे यहाँ पर, क्या थे? सेंट्रियोल। यहाँ से क्या निकल रहे थे बेटा? स्पिंडल फाइबर। और यहाँ पर क्या था हमारा? इस तरीके से क्रोमोसोम या सिस्टर क्रोमेटिड यहाँ पर थे और इस तरीके से ये स्पिंडल फाइबर से जुड़े हुए थे। हमने बोला यहाँ से हमने सेंट्रोमियर को क्या किया, स्प्लिट किया। अब स्प्लिट करने के बाद ये दोनों एक दूसरे से अलग होंगे। तो अलग होने के लिए कैसे अलग होंगे? तो जो स्पिंडल फाइबर होते हैं वो इन्हें अपनी तरफ खींचते हैं। यहाँ वाला, इस पोल वाला स्पिंडल फाइबर इसे ऊपर की तरफ खींचेगा और ये वाला स्पिंडल फाइबर इसे नीचे की तरफ खींचेगा। अब जब ये खींच रहा है, जब ये इसे अपनी तरफ खींच रहा है, तो कौन सी चीज़ आगे जाएगी, सेंट्रोमियर जाएंगे या क्रोमोसोम जाएगा? अब सोचो, जिस चीज़ से जुड़ा हुआ है वही चीज़ तो वो खींच पाएगा। तो जो स्पिंडल फाइबर है बेटा, ये सेंट्रो, सेंट्रियोल, ये स्पिंडल फाइबर किससे जुड़ा था, किससे जुड़ा था? सेंट्रोमियर से जुड़ा था। तो जब ये इसे यानी कि क्रोमेटिड को खींचेगा तो कौन सी चीज़ खींचेगी ऊपर की तरफ, क्या खींचेगा? सेंट्रोमियर खींचेगा और क्रोमोसोम उसे क्या करेगा, फॉलो करेगा। तो लिख देंगे हम इसे, लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि स्प्लिट होने के बाद, स्प्लिट होने के बाद सिस्टर क्रोमेटिड, सिस्टर क्रोमेटिड किसमें बदल गए अब? सिंगल क्रोमेटिड में। और वो क्रोमेटिड कहाँ मूव कर रहा है? अपोजिट पोल पर। तो पहले क्या लिखेंगे? Chromatid move toward opposite pole. और जब अपोजिट पोल की तरफ जा रहे हैं तो स्पिंडल फाइबर से जुड़ा हुआ सेंट्रोमियर लीड कर रहा है और उसके पीछे ट्रेल करता हुआ कौन जा रहा है? हमारा क्रोमोसोम। तो आप क्या लिखोगे? Centromere lead and chromosome follow. तो कौन लीड कर रहा है? तो अब ये स्ट्रक्चर बनेगी तो कैसे बनेगी? मान लो ये क्या है हमारी सेल, ये क्या थे हमारे सेंट्रियोल, यहाँ क्या था हमारा स्पिंडल फाइबर, स्पिंडल फाइबर। अब स्पिंडल फाइबर कहाँ खींचेगा? अपोजिट पोल, पोल की तरफ खींच रहा है, तो इधर खींच रहा है। ये किधर की तरफ खींच रहा है? तो इस साइड खींच रहा है। तो ये सेंट्रोमियर खींचा हुआ जा रहा है, उसके पीछे पीछे कौन जा रहे हैं हमारे क्रोमोसोम जा रहे हैं। ये सेंट्रोमियर जा रहा है, ये सेंट्रोमियर है, उसके पीछे पीछे कौन जा रहा है हमारे क्रोमोसोम। ये सेंट्रोमियर है, इसके पीछे पीछे कौन जा रहा है हमारा क्रोमोसोम। ये आगे सेंट्रोमियर है, उसको कौन फॉलो कर रहा है हमारे सेंट्रोसो, क्रोमोसोम्स। तो अब मैं जो आपको बोल रही हूँ, अभी तक मैं क्रोमेटिड बोल रही थी, अब मैं क्रोमोसोम बोल रही हूँ। क्यों? क्योंकि बेटा जब सिस्टर क्रोमेटिड क्या हुआ, सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से क्या हुए, अलग हुए, दोनों अलग हुए, तो सिंगल क्रोमेटिड को आप क्या कह सकते हो? न्यू क्रोमोसोम। क्या कह सकते हो बेटा? New chromosome. इसलिए हम कह रहे हैं कि जब ये अलग होके जा रहे हैं तो कौन जा रहा है बेटा? क्रोमोसोम जा रहा है। ठीक है, समझ में आया? तो ANAPHASE में यही चीज़ होती है। क्या हो रहा है? पहली चीज़ सेंट्रोमियर स्प्लिट हुआ, सेंट्रोमियर का ब्रेकडाउन हुआ, उसकी वजह से सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से अलग हुए और अलग होकर के अपोजिट पोल पर जाने लगे, और अपोजिट पोल पर जाते हुए लीड कौन कर रहा है बेटा? तो सेंट्रोमियर लीड कर रहा है और क्रोमोसोम उसे क्या कर रहे हैं? फॉलो कर रहे हैं। अब मेटाफेज के अंदर हमारे पास सिस्टर क्रोमेटिड के फॉर्म में कितने क्रोमोसोम्स थे? 46। लेकिन इसमें कितने धागे थे? दो धागे थे। यहाँ पर क्या किया मैंने, उन दोनों सिस्टर क्रोमेटिड को अलग कर दिया, तो 46 क्रोमोसोम इधर हैं और 46 क्रोमोसोम ही बेटा इधर हैं। तो सिर्फ थोड़ी सी देर के लिए, सिर्फ और सिर्फ मेटाफेज के अंदर जो क्रोमोसोम नंबर आपको मिलता है वो कितना हो जाता है बेटा? 92। कितना हो जाता है? 92। लेकिन ये कैसे हैं? इनके पास केवल एक ही क्रोमेटिड है। मेटाफेज के अंदर क्रोमोसोम के पास कितने क्रोमेटिड थे? दो। इसलिए आपने नंबर कितना बोला था? 46। अब वो स्प्लिट होकर के एक एक क्रोमोसोम एक एक क्रोमेटिड में चेंज हो गया है, या एक एक क्रोमेटिड ने एक एक क्रोमोसोम में चला गया है। तो अब आप उसे क्या बोल रहे हो? 46 क्रोमोसोम इस वाले पोल पे, 46 क्रोमोसोम इस वाले पोल पे। तो ये थी हमारी कौन सी फेज? ANAPHASE. ठीक है, चलो इसके बाद जो लास्ट फेज पढ़ेंगे हम, कौन सी फेज पढ़ोगे? टीलोफेज। क्या पढ़ोगे? टीलोफेज पढ़ोगे। अब टीलोफेज को याद करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुमने, अ, मुझे पता है कि प्रोफेज याद कर लिया। तो जो टीलोफेज होती है वो क्या होती है? Just opposite of prophase. तो प्रोफेज में जो तुम चीज़ें पढ़ चुके हो उसको ही आपको रिवर्स करके लिखना है यहाँ पर। तो पहली चीज़ याद करो प्रोफेज में क्या पढ़ी थी कि nuclear membrane, Golgi body, endoplasmic reticulum क्या हो गए थे? गायब हो गए थे। तो उसका जस्ट अपोजिट हो रहा है, तो वहां पे गायब हो गए थे, तो यहाँ पर वापस आ जाएंगे। तो पहला पॉइंट क्या हो गया हमारा? Nuclear membrane, Golgi body, ER reappear. ठीक है, दूसरा तुमने क्या देखा था कि वहां पर क्रोमेटिन किसमें चेंज हुआ था? क्रोमोसोम में, और उसके लिए क्या हुआ था वहां पर? कंडेंसेशन हुआ था। यहाँ पर क्या होगा? डीकंडेंसेशन होगा। उल्टी चीज बोल रहे हैं तो डीकंडेंसेशन होगा, तो क्या लिखेंगे? Decondensation of chromosome.
ठीक है, उसके बाद क्या हुआ था, वहां पर क्रोमोसोम बने थे, वहां पे क्रोमेटिन किस में चेंज हुआ था, क्रोमोसोम में। तो क्रोमोसोम को एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी मिली थी। अब यहाँ पर वो डीकंडेंस हो गया तो उसकी आइडेंटिटी क्या हो जाएगी, लॉस्ट हो जाएगी। तो क्या लिखेंगे, क्रोमोसोम लॉस्ट देयर आइडेंटिटी। और वापस से क्रोमोसोम किसकी फॉर्म में आ गया है बेटा, लीनियर थ्रेड फॉर्म में आ गया है। तो आपको क्या मिलेंगे, लीनियर फॉर्म में या क्रोमेटिन के फॉर्म में क्या मिलेगा आपका, जेनेटिक मटेरियल मिलेगा। तो सेम जस्ट रिवर्स करना है आपको प्रोफेज का। अगर आपने प्रोफेज याद कर ली है तो बस वही तीनों पॉइंट आपको जस्ट अपोजिट करके यहाँ पर लिख देने हैं। तो यहाँ पर यानी कि टीलोफेज में अगर हम डायग्राम बनाएं तो कैसा बनेगा, यहाँ पर 46 क्रोमोसोम थे, यहाँ पर भी 46 क्रोमोसोम थे, बाहर क्या आ गई, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आ गई, और वो किसकी फॉर्म में हो गए, वापस से लीनियर थ्रेड फॉर्म में हो गए। तो इस तरीके से यहाँ पर कितने क्रोमोसोम हैं, 46, यहाँ पर भी कितने हो गए, 46। और ये जो दो चीज़ें बनी हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की वजह से, हम इन्हें क्या बोलेंगे, डॉटर न्यूक्लियाई। ये दोनों चीज़ें क्या कहलाएंगी, डॉटर न्यूक्लियाई। ठीक है, और हर डॉटर न्यूक्लियो-, न्यूक्लियाई के पास कितने क्रोमोसोम्स हैं, 46। अब देखो बेटा, यहाँ पर हमने क्या किया, कैरियोकाइनेसिस। आपने न्यूक्लियस को डिवाइड कर दिया, आपने दो न्यूक्लियस बना दिए, पर क्या आप न्यूक्लियस डिवीजन पढ़ रहे हो क्या? नहीं, आप क्या पढ़ रहे हो, सेल डिवीजन। तो अभी तो सिर्फ क्या हुआ है, न्यूक्लियस का डिवीजन हुआ है, अभी आपको सेल डिवाइड करना बाकी है। तो सेल डिवाइड कैसे होगी, न्यूक्लियस तो बन गया, तो न्यूक्लियस के अलावा सेल में और क्या था बेटा, तो साइटोप्लाज्म था। न्यूक्लियस आपने डिवाइड कर दिया, अब आपको सेल डिवाइड करने के लिए क्या डिवाइड करना है, साइटोप्लाज्म। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या हो जाएगा, साइटोकाइनेसिस। ठीक है, तो कैरियोकाइनेसिस हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम नया जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो कौन सा है बेटा, साइटोकाइनेसिस। आगे भी बात की थी हमने, साइटो वर्ड, जैसे मैं कहती हूँ वर्ड को देख लो तो साइटो से क्या बन रहा है, साइटोप्लाज्म, और काइनेसिस का मतलब क्या था, डिवीजन। तो यहाँ पर कौन सी चीज डिवाइड हो रही है बेटा, तो साइटोप्लाज्म डिवाइड हो रहा है। ठीक है, साइटोप्लाज्म का क्या हो रहा है, डिवीजन हो रहा है। ठीक, अब देखो साइटोकाइनेसिस या साइटोप्लाज्म का क्या हो रहा है, आ, मतलब साइटोप्लाज्म को हम डिवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो सेल पढ़ेंगे हम, पहली हम पढ़ेंगे एनिमल सेल। अब बेटा जो एनिमल सेल है, इस एनिमल सेल की अगर मैं पूछूं कि आउटर मेम्ब्रेन कौन सी है, सबसे आउटर मेम्ब्रेन कौन सी होती है, तो आप बोल दोगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन।
कि मैम एनिमल सेल के बाहर क्या होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन बहुत ही इलास्टिक होती है, बहुत ही डेलिकेट होती है, रिजिड नहीं होती। तो ये क्या है, थोड़ी सी बेचारी डेलिकेट सी है, ठीक है। अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन अगर डेलिकेट है तो हम इसे क्या कर सकते हैं, दबा सकते हैं। बोलते हैं भाई कोई चीज़ अगर नाजुक है, कमज़ोर है तो उसे दबा दिया जाता है, दुनिया का दस्तूर है बेटा, हम कुछ नहीं कर रहे, भगवान ने कुदरती ऐसी चीज़ बना दी है। वैसे अच्छी बात नहीं है बट बता रही हूँ ऐसा होता है जनरली। तो बेटा मान लो यहाँ पर ये एनिमल सेल है, ये दो डॉटर न्यूक्लियाई हैं जिसके अंदर हमारे क्रोमोसोम्स हैं 46 46, ठीक है। तो अब इस एनिमल सेल के बाहर ये क्या है, हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब इस इलास्टिक या इस लचीली या इस कमज़ोर प्लाज्मा मेम्ब्रेन को हम क्या करेंगे, दबाएंगे। तो एनिमल सेल के अंदर साइटोकाइनेसिस करने के लिए क्या होता है, कॉन्स्ट्रिक्शन। कॉन्स्ट्रिक्शन का मतलब आपको पता है ना, दबाना। और जब आप इसे दबाओगे, अभी किसी चीज़ को आप दबा रहे हो, ये चीज़ इस तरीके से इसको आप दबा रहे हो तो यहाँ पर क्या बनेगी, एक खांच बनेगी, एक दरार बनेगी, उसको हम क्या कहते हैं, सेल फरो। तो हम क्या कहते हैं, constriction and cell furrow formation. तो यहाँ पर पहले क्या हो रहा है, आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन को यहाँ से दबा रहे हो, यहाँ से दबा रहे हो, और धीरे धीरे ये जो यहाँ पर खांच बनने लगी है, यहाँ पर धीरे धीरे जो दरार बनने लगी है बेटा, उसको आप क्या कह रहे हो, सेल फरो। यहाँ पर जो आपने दबा के ये जो चीज़ बनाई है वो क्या है आपकी, सेल फरो, ठीक है। इधर की तरफ ये जो बना है वो चीज़ क्या बन रही है, कॉन्स्ट्रिक्शन की वजह से क्या बन रहा है, सेल फरो बनता जा रहा है। अब ऐसे थोड़ी है कि सेल आपने हाथ से निकाले और हाथ से दबाना चालू कर दिया, ऐसा होता है कि सेल है फिर हम निकालेंगे फिर हम दबाएंगे, हम तो नहीं दबा सकते। तो कोई सी ऐसी चीज़ होगी जो इसे अंदर की तरफ पुश करेगी, अंदर की तरफ पुश करेगी ताकि वहाँ पर वो जो है वो धीरे धीरे फरो क्रिएट होती रहे। तो यहाँ पर कौन सी चीज़ें इसे पुश करती हैं, तो बेटा माइक्रोट्यूब्यूल्स, माइक्रोफिलामेंट्स जो होते हैं वो यहाँ पर पेरीफेरी पर आकर के जमा हो जाते हैं। सेल की जो पेरीफेरी है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, उसके पास आकर के माइक्रोफिलामेंट और माइक्रोट्यूब्यूल्स जमा हो जाते हैं और वो उसे अंदर की तरफ पुश करते हैं। अब कहने को इसके अंदर और भी चीज़ें होती है, जैसे कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग बनती है जिसमें एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन होता है, और एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन के इंटरेक्शन की वजह से ये जो फरो है वो अंदर डीपन होती जाती है। लेकिन इतना कभी पूछा नहीं गया है तो हम उतना ही याद रखेंगे जितना हमारे काम का है, क्योंकि हमें बाकी बहुत सारी चीज़ें भी याद रखनी है। तो आप इतना याद रख लेना कि माइक्रोट्यूब्यूल माइक्रोफिलामेंट की वजह से यहाँ पर सेल फरो का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। ठीक है बेटा, तो धीरे धीरे ये फरो डीपन होती जाती है, ये और अंदर आता जा रहा है और अंदर आता जा रहा है, और एक पॉइंट आएगा कि ये फरो पूरी ही तरीके से एक बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी और आपको क्या मिल जाएंगी, दो नई सेल्स मिल जाएंगी।
तो अब आपके पास ये दो नई सेल्स हैं जो दोनों एक दूसरे से क्या हैं बेटा, अलग हैं। ये एक सेल हो गई, ये दूसरी सेल हो गई, ये इस सेल का न्यूक्लियस है, ये इस सेल का न्यूक्लियस है। तो अब आप इसे क्या कह सकते हो, डॉटर सेल। क्या कह दोगे बेटा, डॉटर सेल्स। ये दोनों क्या बनी हैं, डॉटर सेल बन गई हैं, क्योंकि यहाँ पर आपने साइटोप्लाज्म को क्या कर दिया है, अलग कर दिया है। न्यूक्लियस को आप कैरियोकाइनेसिस में अलग कर चुके थे, आपने साइटोकाइनेसिस के अंदर किसको अलग कर दिया, साइटोप्लाज्म को अलग कर दिया। अब हमारे पास दो नई डॉटर सेल बन गई। ये किसके बारे में बात थी, एनिमल सेल के बारे में। एक ही सेल पड़ी थी क्या, नहीं, कौन सी और पड़ी है, प्लांट सेल। तो प्लांट सेल के बारे में भी देखेंगे। सेकंड देखो, सेकंड चीज हम देखेंगे साइटोकाइनेसिस किसके अंदर, प्लांट सेल में। अब प्लांट सेल में जो ये हो रहा है, एक चीज और रह गई बेटा बताना यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर जो सेल फरो बन रही है बेटा, सेल फरो जो बन रही है वो कहाँ बन रही है, तो बाहर से अंदर की तरफ, मतलब पेरीफेरी से सेंटर की तरफ। ये जो सेल फरो मैंने बनाई है, ये जो सेल फरो मैंने बनाई है वो कहाँ से कहाँ बन रही है, तो पेरीफेरी से किसकी तरफ जा रही है, सेंटर की तरफ। तो जब कोई चीज पेरीफेरी से सेंटर की तरफ जाती है तो हम उसे कहते हैं सेंट्रीपिटल। क्या कहते हो बेटा, सेंट्रीपिटल कहते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो डिवीजन हुआ है या जो फॉर्मेशन हुआ है या जो साइटोकाइनेसिस हुआ है वो कौन सी फॉर्म में है, सेंट्रीपिटल, क्योंकि पेरीफेरी से कहाँ पे जा रहा है, सेंटर की तरफ जा रहा है। ओके, चलिए अब बात कर रहे हैं प्लांट सेल के बारे में। अब प्लांट सेल की तुमसे मैं आउटर मेम्ब्रेन पूछूं, पूछो बेटा प्लांट सेल की आउटर, सबसे आउटर मोस्ट लेयर कौन सी है, आउटर मोस्ट लेयर बता दो या आउटर मोस्ट मेम्ब्रेन बता दो, तो तुम बोलोगे मैडम सेल वॉल। क्या बोलोगे, सेल वॉल, ठीक। अब सेल वॉल होती है रिजिड, तुम्हारी तरह जिद्दी, अड़ जाती है, भाई मैं अपनी जगह नहीं छोड़ूंगी। अब कोई अपनी जगह नहीं छोड़ेगा, कोई डट के खड़ा हो गया, किसी ने एकदम पक्का अपना डिसीजन कर लिया कि भाई मुझे 720 लेकर आने ही हैं, मुझे 360 बायो में लाने ही हैं, तो आप उसे हिला नहीं सकते, वो रिजिडनेस होनी चाहिए आप में। तो फिर लोगों को रास्ता बदलना पड़ता है, डिस्ट्रैक्शन आपको छोड़ देगा आप अगर अपने लिए डेडिकेटेड हो, ठीक है। तो सेम चीज़ यहाँ पर है, सेल वॉल डेडिकेटेड है, सेल वॉल रिजिड है, बोल रही है मैं तो नहीं दबूंगी, मैं नहीं दबूंगी, मैं नहीं छोड़ती अपनी जगह, तो फिर क्या करेंगे। तो यहाँ पर मान लो ये सेल है, ये सेल मेम्ब्रेन है, बाहर की तरफ इस तरीके से सेल वॉल होगी। तो बेटा अब इस सेल मेम्ब्रेन के अंदर हमारे पास ये दो डॉटर न्यूक्लियाई हैं, उसने मना कर दिया दबने से, तो अब आपको अगर पार्टीशन करना है, भाई मुझे किसी को अलग करना है, मेरे पास ये एक रूम है, ठीक। अब इस रूम को मुझे दो हिस्सों में बांटना है, मैं चाहती हूँ इस एक कमरे में दो कमरे बन जाएं, तो मेरे पास एक ही रास्ता बचता है, क्या खड़ी कर दूँ मैं इस कमरे के बीच में दीवार, क्या खड़ी करनी पड़ेगी, दीवार खड़ी करनी पड़ेगी। सेम चीज़ कि यहाँ पर जब मुझे इन दोनों इन दोनों न्यूक्लियस को अलग करना है तो यहाँ पर क्या खड़ी करनी पड़ेगी? दीवार खड़ी करनी पड़ेगी और उस दीवार को हम कहते हैं यहाँ पर सेल प्लेट। क्या कहते हो? Cell plate. तो यहाँ पर किसका फॉर्मेशन होता है? सेल प्लेट का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, अब दीवार बनाने के लिए क्या चाहिए भाई? तुम सबने देखा होगा कहीं ना कहीं जब कंस्ट्रक्शन चलता है तुम्हें पता है ईंट और सीमेंट। तो सबसे पहले ईंटें चाहिए, तो हमने यहाँ पर ईंटें जमा कर दी, ये ईंटें हैं हमारी। अब ये ईंटें जो हैं, तो यहाँ पर ईंटों का मतलब क्या है, यहाँ पर ब्रिक्स का मतलब क्या है? तो ये जो ईंटें हैं वो हैं हमारी ईआर और गोल्जी बॉडी की वेसिकल्स, और साथ में क्या है हमारा माइक्रोट्यूब्यूल। क्या है? माइक्रोट्यूब्यूल। ये जो तीनों चीजें हैं वो हमारी ईंटें या ब्रिक्स हैं। तो इन तीनों को हम मिला के कहते हैं फ्रेगमोप्लास्ट। क्या कहा आपने इसे? फ्रेगमोप्लास्ट कहा है। ये तीनों चीजें मिलाकर के क्या बना रहा है बेटा? फ्रेगमोप्लास्ट बना रहा है। अब ईंट क्या सिर्फ ईंट रखने से दीवार बन जाएगी क्या? नहीं ना, उसे जोड़ना पड़ेगा, कनेक्ट भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पर सीमेंट भी चाहिए। अगर मुझे दीवार बनानी है तो ईंट के साथ मुझे सीमेंट भी चाहिए जो इसे जोड़ पाए। तो यहाँ पर इन्हें यानी फ्रेगमोप्लास्ट को जोड़ने का काम कौन कर रहा है, इन चीज़ों को जोड़ने का काम कौन कर रहा है? तो यहाँ पर कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पैक्टेट जो कि गोल्जी बॉडी रिलीज करता है, ये किसकी तरह वर्क करता है? सीमेंट की तरह। मतलब इन वेसिकल्स और माइक्रोट्यूब्यूल्स को जोड़ने का काम कौन कर रहा है? कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पैक्टेट कर रहा है। और इस तरीके से यहाँ पर एक सेल प्लेट का क्या हो जाता है? क्रिएशन। तो यहाँ पर क्या बन गई है बेटा? ये जो चीज़ बनी है वो क्या है? Cell plate. क्या बन गई बेटा यहाँ पर? सेल प्लेट बन गई है। अब ये जो सेल प्लेट बनी है बेटा, तो सेल प्लेट ने क्या कर दिया? इन दोनों न्यूक्लियस को अलग कर दिया। अब इन दोनों न्यूक्लियस को अलग कर दिया, साइटोप्लाज्म को अलग कर दिया, तो अब आप इसे दो नई सेल बोल सकते हो, बोल सकते हो। ये वाली एक सेल बन गई है, दो दूसरी ये वाली सेल बन गई है। और ये जो सेल प्लेट है वो क्या होगी? कॉमन हो गई। किसके बीच में? इस वाली सेल के बीच में और इस वाली सेल के बीच में। मैंने बोला इस कमरे में मैंने एक दीवार खड़ी की, एक दीवार खड़ी की, तो ये जो दीवार मैंने खड़ी की है वो इस वाले कमरे में भी काउंट होगी और इस वाले कमरे में भी काउंट होगी। बात समझ में आ रही है? अगर मैंने इस कमरे को दो पार्ट में डिवाइड करने के लिए बीच में एक दीवार बनाई, तो ये जो बीच की दीवार है वो तो कॉमन है ना, इस कमरे के लिए भी और इस कमरे के लिए भी। सेम चीज़ यहाँ पर हमने जो सेल प्लेट बनाई है बेटा, ये सेल प्लेट इसकी दीवार भी है और इस वाली सेल की दीवार भी है। तो यही सेल प्लेट बेटा आगे मॉडिफाइड होकर के क्या बनाएगी? तो हम क्या लिखेंगे कि सेल प्लेट मॉडिफाइड होकर क्या बनाती है? तो आप इसे बोलोगे मिडिल लैमिला। क्या बना रही है बेटा? मिडिल लैमिला। और आप पढ़ चुके हो सेल तो आपको पता है मिडिल लैमिला क्या होती है। तो मिडिल लैमिला नाम से पता चल रहा है, मिडिल दो लोगों, दो चीज़ों के बीच में होने वाला। तो यहाँ पर क्या बन चुकी है? मिडिल लैमिला बन चुकी है। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर यानी साइटोकाइनेसिस हुआ कहाँ पर? प्लांट सेल के अंदर। ठीक, अब प्लांट सेल के अंदर जो हमने देखा वो चीज़ जो फ्रेगमोप्लास्ट हैं वो कहाँ जाते हैं बेटा? फ्रेगमोप्लास्ट अंदर से बाहर की तरफ बनते हैं। फ्रेगमोप्लास्ट यानी ये जो दीवार बन रही है वो अंदर से बाहर की तरफ चल रही है, मतलब सेंटर से कहाँ जा रही है? सेंटर से जा रही है बेटा पेरीफेरी की तरफ। और सेंटर से पेरीफेरी की तरफ जब कोई चीज़ जाती है तो आप इसे कहते हो सेंट्रीफ्यूगल। क्या कहते हो बेटा? सेंट्रीफ्यूगल। तो सेल प्लेट का फॉर्मेशन होता है सेंट्रीफ्यूगल, मतलब कि सेंटर से बाहर यानी पेरीफेरी की तरफ। और एनिमल सेल में जो सेल फरो बनी है बेटा वो कहाँ से बनी है? पेरीफेरी से सेंटर की तरफ। तो आपने उसे क्या बोला था बेटा? सेंट्रीपिटल। ठीक है, तो ये हुआ हमारा क्या? प्लांट सेल का साइटोकाइनेसिस। ठीक, अब आगे बात करें तो अगर साइटोकाइनेसिस ना हो, मान लो साइटोकाइनेसिस क्या हो गया? फेल हो गया। अगर साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ तो सेल डिवाइड नहीं हो पाएगी। सेल डिवाइड नहीं होगी तो एक ही सेल के अंदर क्या हो जाएंगे? बहुत सारे न्यूक्लियस हो जाएंगे। तो अगर फेल हो जाती है, कौन फेल हो जाता है? साइटोकाइनेसिस का फेलियर हो जाता है। साइटोकाइनेसिस का फेलियर हो जाता है तो बेटा कौन सी स्टेट आती है? Multi nucleated. कौन सी स्टेट आएगी बेटा? मल्टी न्यूक्लिएटेड, क्योंकि एक ही सेल के अंदर न्यूक्लियस तो बन रहे हैं लेकिन सेल डिवाइड नहीं कर रही है, तो एक ही सेल के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस हो गए, तो आपने उसे क्या कह दिया? Multi nucleated. इसके लिए एक हम टर्म यूज करते हैं, कौन सी? सिंसाइटियम। क्या बोलते हो बेटा? सिंसाइटियम। सिंसाइटियम का मतलब मल्टी न्यूक्लिएटेड चीज या मल्टी न्यूक्लिएटेड स्टेट। इसका एग्जाम्पल क्या दे रखा है बेटा? तो लिक्विड एंडोस्पर्म ऑफ कोकोनट, जो तुम नारियल का पानी पीते हो ना, वो क्या होता है? यही होता है, मल्टी न्यूक्लिएटेड एंडोस्पर्म होता है, क्योंकि वहाँ पर क्या नहीं होता, जो साइटोकाइनेसिस है वो नहीं होता, तो बहुत सारे मल्टी न्यूक्लियर वहाँ पर न्यूक्लियस आपको मिलते हैं। तो ये हमारा ख़त्म हुआ है क्या? डिवीज़न। किसका डिवीज़न? कैरियोकाइनेसिस और फिर साइटोकाइनेसिस। ठीक है, तो बेसिकली हम माइटोसिस पढ़ चुके हैं क्योंकि उसके अंदर हम एम फेज पढ़ चुके हैं पूरी की पूरी। ठीक है, अब हमें क्या पढ़ना है कि ये जो माइटोसिस किया वो करवाया क्यों? कोई भी चीज़ होती है बिना मतलब के तुम नहीं करते हो भाई, तुम तो पानी भी बिना प्यास लगने पे नहीं पीते हो ना, तो कोई भी चीज़ होती है उसका कोई ना कोई सिग्निफिकेंस होता है, कोई ना कोई ज़रूरत होती है, तो वही लिखेंगे। क्या लिखेंगे? Significance ऑफ माइटोसिस। क्या ज़रूरत है, क्या इंपॉर्टेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है माइटोसिस का? पहली बात, पहला पॉइंट देख लेते हैं क्या आएगा। सबसे पहले डेवलपमेंट करने में, किसी भी ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट किसकी वजह से होता है? माइटोसिस की वजह से। पहला पॉइंट क्या आ जाएगा? डेवलपमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म। कैसे, कैसे? तो बेटा आपने जाइगोट बनाया, जाइगोट कैसी सेल है? Single cell. जाइगोट कैसी सेल है? Single cell. इसको आपसे पूरी की पूरी मल्टी सेलर की होल बॉडी बनानी है, तो आप कौन से डिवीजन से बना पाओगे जिसमें मल्टी सेलर चीज, सिंगल सेल से मल्टी सेलर चीज यानी होल बॉडी बनाने के लिए क्या करोगे? माइटोसिस। तो पहला क्या हो गया सिग्निफिकेंस? Development of organism. दूसरा, ग्रोथ इन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। अगर आपने पहला चैप्टर देखा है लिविंग वर्ल्ड, तो वहां पर हमने कैरेक्टरिस्टिक्स देखा था, कौन सा ग्रोथ वाला, तो वहां पर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ में एनसीईआरटी ने क्या कैरेक्टर बताया था? Increase in mass. Increase in mass के लिए भी क्या चाहिए बेटा? नंबर ऑफ सेल्स डिवाइड करनी है, नंबर ऑफ सेल्स चाहिए आपको, बनानी है आपको। तो वहां पर भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ के अंदर क्या ब-, क्या यूज कर रहे हैं आप? माइटोसिस यूज कर रहे हैं, ठीक। तीसरी चीज रिप्रोडक्शन इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। फिर यहाँ पर पहली वाली चीज़ आ गई, पहला लेक्चर आ गया लिविंग वर्ल्ड का, वहाँ पर जब हमने देखा था तो रिप्रोडक्शन के टाइम पर हमने देखा था कि मान लो ये बैक्टीरिया का एग्जाम्पल लिया था हमने, ये सिंगल बैक्टीरिया था, इस बैक्टीरिया ने डिवाइड होकर के दो बैक्टीरिया बनाए, ये दो बैक्टीरिया और डिवाइड होंगे, क्या करेंगे, नए बैक्टीरिया बनाएंगे। तो बेसिकली बैक्टीरिया अपने क्या कर रहा है, नंबर्स इंक्रीज कर रहा है। तो वहाँ पर ग्रोथ में भी चीज़ देखी थी, रिप्रोडक्शन में भी देखी थी, तो अपने ही जैसे कॉपी बनाना, तो बैक्टीरिया अपने ही जैसे कॉपी बना रहा है, कौन से डिवीजन का यूज़ करके, माइटोसिस का यूज़ करके, ठीक है। चौथा, रिस्टोर न्यूक्लियो साइटोप्लाज्मिक रेशो। अब इसका क्या मतलब है, याद करो स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि भाई डिवीज़न हो ही क्यों रहा है। पहला लेक्चर जब मैंने आपको ये बताया था कि ज़रूरत क्या है सेल डिवीज़न की, तो मैंने आपको बताया था कि जब सेल का साइज़ इंक्रीज़ होता है तो न्यूक्लियस का साइज़ इंक्रीज़ नहीं होता, लेकिन साइटोप्लाज्म का साइज़ इंक्रीज़ हो रहा है, और न्यूक्लियस को साइटोप्लाज्म को कंट्रोल करने में क्या होने लगती है, दिक्कत होने लगती है। तो वापस से कंट्रोल बनाने के लिए क्या किया जाता है, सेल का डिवीज़न किया जाता है, जिसकी वजह से न्यूक्लियस प्रॉपरली साइटोप्लाज्म पे क्या कर सके, उसकी एक्टिविटी पे क्या कर सके, कंट्रोल कर सके और उनका रेशियो वापस से क्या हो जाए, एक पर्टिकुलर शेप में आ जाए, पर्टिकुलर क्वांटिटी में आ जाए। तो वही चीज़ हमने यहाँ पर लिखी कि हमें क्या करना है, रिस्टोर करना है किसको, न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो को सेल साइज इंक्रीज होने पर। ठीक, उसके बाद बोलोगे हीलिंग एंड रीजनरेशन। भाई हीलिंग, तुम्हें कहीं पे चोट लग गई है, कोई वुंड हो गया है, वहाँ पर की सेल खत्म हो गई है, तो भाई दोबारा से सेल चाहिए ना। जिस नंबर की सेल गायब हुई है, जितने क्रोमोसोम वाली सेल गायब हुई है, वही दोबारा से बनाना है। तो वही सेम नंबर इक्वल, क्या बोला था, इक्वेशनल डिवीजन, जितना नंबर की सेल गायब हुई है, जितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम की सेल गायब हुई है, वही बनाना है। तो कौन सा डिवीजन होगा, माइटोसिस होगा। हील करने के लिए, दोबारा से उसे बनाने के लिए। रीजनरेशन सेम चीज़ है। अब रीजनरेशन कहाँ पर, हमारे में तो सिर्फ स्किन या बहुत कम जगह पर होता है। जैसे मान लो छिपकली की पूंछ है, वो कट गई, दोबारा से आएगी, तो क्या होगा, माइटोसिस होगा। ठीक है, चलो फिर इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे सेल रिपेयर। तो हमारी बॉडी के अंदर जैसे ब्लड सेल हो गई, अपर एपिडर्मिस हो गई, अपर लेयर ऑफ एपिडर्मिस हो गई, तो ये जो है वो कंटिन्यू क्या होती रहती हैं बेटा, हटती रहती हैं, कंटिन्यू डेड होती रहती हैं। बोलते हैं ना कि मैल निकल रहा है, मैल क्या है बेटा, तुम्हारी बाहर की एपिडर्मिस की अपर आउटर मोस्ट लेयर ही तो है। तो उनका क्या होता रहता है, लॉस होता रहता है, तो वापस चाहिए, तो उनको बनाने के लिए भी कौन सा डिवीजन होगा, तो माइटोसिस होगा। तो सेल के रिपेयर के लिए भी किसकी ज़रूरत है हमें, माइटोसिस की ज़रूरत है। फिर यहाँ पर आएगा जेनेटिक स्टेबिलिटी के लिए, जेनेटिक स्टेबिलिटी, इसका क्या मतलब है भाई, हमारे अंदर क्रोमोसोम नंबर किससे आते हैं, अपने पेरेंट्स से। हर ह्यूमन के अंदर क्रोमोसोम नंबर कितने हैं, 46। तो वो चीज़ बनाए रखने के लिए कि अगर पेरेंट के पास कितने क्रोमोसोम्स हैं, 46, तो डॉटर में भी कितने होने चाहिए, प्रोजेनी में भी कितने होने चाहिए, फोर्टी, 46 होने चाहिए, ताकि हमारा स्ट्रक्चर मेंटेन रहे। तो उस चीज़ के लिए नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स को मेंटेन करने के लिए, जेनेटिक्स को स्टेबल करने के लिए भी कौन सा, अ, क्रो-, अ, कौन सा डिवीज़न होता है, तो आपका माइटोसिस। ठीक है, तो इस तरीके से ये सारा का सारा क्या है, सिग्निफिकेंस है किसका, माइटोसिस का। तो I hope आपको ये सब समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में लिख करके पूछ सकते हैं। पसंद आए तो लाइक और शेयर कर सकते हैं। ठीक है बेटा, थैंक यू फॉर वॉचिंग।